दो जायंट्स आप हैं और सुनील दत्त, आपकी टक्कर है और पिक्चर शुरू हो गई। पिक्चर बनते बनते कुछ टाइम लगा। इस दौरान सलमान की चार पिक्चरें सुपरहिट हो गई और हमारी फिल्मों में गाने ऐड किए गए, सलमान का रोल बढ़ाया गया और दत्त साहब और मैं बैकग्राउंड म्यूजिक बन गए। जब bollywood का बुरा सीजन चल रहा था और साउथ की फिल्में आसमान तक आसमान को छू रही थी, उस वक्त शाहरुख खान आए और तीन हिट पिक्चरें डिलीवर की और पूरा नक्शा ही पलट के बदल दिया। राज कपूर साहब ने मुझे कहा था, Kabir चाहे हम जितने भी बड़े फिल्म मेकर हों, सरकार के सामने हमारे घुटने टेके रहते हैं।
हम्म। जब खून भरी मांग आती है तो लड़कियां डरने लगती हैं।
एक पूरी जनरेशन थी औरतों की जो मुझसे डरी हुई थी।
हम्म। अगर मैं आप ही की बात करूं, चार शादियां हुई हैं। कभी जिंदगी के अगर पन्ने पलटते हो तो लगता है कि शायद चीज़ें कुछ बदल सकती थी।
देखिए, रिग्रेट्स तो
I want to have your baby.
Book signing के लिए मुझे बुलाया गया एक, एक बड़े डिपार्टमेंट स्टोर में। तो मैनेजर मेरे पास आया और उसने कहा, देखिए यहाँ से जाइए वरना लोग मारे जाएंगे। निकल रहा था तो फीमेल फैंस जो थी उन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया, I want to have your baby. और ये जो पुरानी फिल्में हैं जिन्होंने जो हिट भी हुई हैं, जिन्होंने लोगों के लोगों का दिल छुआ है, अपने टाइम में बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड तोड़े हैं, उनको फिर से दर्शाना बहुत अच्छा है। Hello Kabir, Rakesh Roshan speaking here. Kabir, एक पिक्चर है <clears throat> जहां मैं तुम्हें एक हीरो लेना चाहता हूँ। ठीक है गुड्डू, लेकिन मैं इस वक्त अमेरिकन सीरीज कर रहा हूँ और आप तो दो दो साल लगा देंगे। नहीं नहीं, दो महीने में कर लूँगा। मैंने कहा अच्छा ठीक है, हीरोइन कौन है? रेखा। मैंने कहा done done, <laughs> no question.
Done. Hello, hi, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। आप देखना शुरू कर चुके हैं bollywood bubble और मेरा नाम है अविनाश पाल। आज मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो अपने आप में चलता फिरता सिनेमा है। करीब पाँच दशक के सिनेमाई करियर में उन्होंने अलग अलग मोड्स में काम किया। Hollywood में जहां James Bond को टक्कर दी तो फीमेल फैन फॉलोइंग इतनी क्रेजी कि कहा जाता था I want to have your baby. इनकी personal life भी काफ़ी चर्चा में रही।
<laughs>
इनको ओजी ग्रीक गॉड भी कहा जाता है और आज भी इनको देखकर इनकी उम्र का पता नहीं लगा सकते हैं। मेरे साथ मौजूद है the very amazing Kabir Bedi.
Thank you Avinash, बहुत कमाल की इंट्रोडक्शन की आपने, शुक्रिया आपका।
कमाल की जब शख्सियत मौजूद है तो कमाल का इंट्रोडक्शन भी बनता है। Kabir सर कैसे हैं, क्या चल रहा है आजकल?
अभी मैंने इटली में अपनी इटालियन नई इटालियन फिल्म रिलीज़ की है, रिलीज़ करके आया हूँ, ट्यूरिन में थी और उसका नाम था क्वेश्चन दी सोफा, मतलब अ मैटर ऑफ फैब्रिक, एक कपड़े का मामला।
जी। हम्म। ओके।
उसमें इटली का बहुत ही मशहूर एक्टर पियर पाओ पियर पाओलो था और इटालियन फैमिली और इंडियन फैमिली की टक्कर होती है, दोनों दर्जी का काम करते हैं और एक ही रोड पे उनकी दुकान है, तो राइवलरी बनती है, लव रोमांस शुरू हो जाते हैं, कई चीज़ें होती हैं।
हम्म। बतौर एक सिनेमा लवर या दर्शक या इंटरव्यूअर एक चीज़ मैं जानना चाहता हूँ कि जब देश बदलता है, फैंस के मिलने का, बात करने का तरीका बदलता है? जैसे इंडिया में जो आपके फैंस हैं वो किस तरह से रूबरू होते हैं, या इटली में या साउथ अमेरिका में या यूरोप में, वहाँ पे जो मिलते हैं उनका तरीका कितना अलग होता है? फैंडम बदल जाता है?
फैंडम तो फैंडम है और इसमें उम्र का बड़ा फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
जब आप पहले स्टार बनते हैं, आप रोमांटिक हीरो हैं, तो लोग आपके पीछे भागते हैं और आपकी कमीज़ उतारना चाहते हैं।
हाँ।
आजकल जब लोग मिलते हैं तो हाथ मिलाना चाहते हैं।
हाँ।
तो फैंडम के कई रूप होते हैं, कई तरीके होते हैं और उम्र के साथ वो फैंडम का क्रेज़ बदल जाता है।
हम्म।
फैंस शायद उतने ही उतने ही डेडिकेटेड रहते हैं, लेकिन वे ऑफ एक्सप्रेशन चेंजेस।
हाँ।
पर यह नहीं कि हिंदुस्तान के फैंस इटली के फैंस से ज़्यादा हैं या अमेरिका के फैंस से ज़्यादा हैं। अम, इतना ही है कि जब आप नॉर्दर्न कंट्रीज़ में जाएं जहाँ ठंड ज़्यादा होती है तो वहाँ लोग थोड़े रिजर्व होते हैं, जहाँ टेम्परेचर थोड़ा गर्म होता है वहाँ के लोग भी काफ़ी गर्म होते हैं।
गर्म रहते हैं। मैं अगर बात करूं जिस किस्से की जो मैंने इंट्रोडक्शन में भी बोला कि यूरोप के अखबार में छपा I want to have your baby, वाकया क्या था प्लीज दर्शकों को बताइए।
जी हाँ। हुआ ये था कि मैं स्पेन में गया था। स्पेन भी बहुत बड़ा कंट्री था मेरे लिए, बहुत बड़ा मार्केट था मेरे लिए, क्योंकि Sandokan वहाँ भी बहुत ही सक्सेसफुल हुआ।
जी। हम्म।
तो वहाँ एक बुक साइनिंग के लिए मुझे बुलाया गया एक, एक बड़े डिपार्टमेंट स्टोर में। तो जब मैं स्टोर में दाखिल हुआ, सिक्योरिटी के साथ बड़ी मुश्किल के साथ लिफ्ट में ऊपर टॉप फ्लोर तक पहुँचा, तो मैनेजर मेरे पास आया और उसने कहा, देखिए आपको इस बिल्डिंग से निकलना है, बाहर जाना है। मैं क्या बात कर रहा हूँ, मैं बुक साइनिंग के लिए आया हूँ, फैंस को मिलने आया हूँ।
हम्म।
नहीं नहीं, ये बिल्डिंग इसका डिज़ाइन इतना नहीं कि इतने लोग तो आप प्लीज़ यहाँ से जाइए वरना लोग मारे जाएंगे।
आ सके,
ये सुनकर मैं बहुत घबरा गया। मैं I must leave. तो मैं निकल रहा था तो फीमेल फैंस जो थी उन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया, I want to have your baby. और ये हेडलाइन बन गया स्पेन में और बरसों तक दोहराया गया कि fans want to have his baby. लेकिन इस स्टोरी का एक और भी अंत है।
जी।
नीचे जब मैं लिफ्ट से निकला तो तब तक मेरी सिक्योरिटी सब भाग गई थी कि फैंस का प्रेशर इतना था। बाहर निकला, बहुत सी भीड़ थी, तो मैंने सोचा कि जान कैसे बचाऊं, मैं अकेला हूं और सब मेरी तरफ आ रहे थे।
हम्म।
तो मैं किसी तरह किसी तरह बाहर निकला स्टोर के, स्टोर के बाहर निकला तो देखा कि और भी लोग जमा थे और ट्रैफिक पूरी रोकी गई थी और सब मेरी तरफ आ रहे थे। तो मैंने छलांग मार के गाड़ियों पर roof top to roof top छलांग मारते मारते फ़ैन से बचने के लिए रास्ता निकाला और सड़क के एंड पे एक गाड़ी मिली, मैंने उसको रोका, उसकी गाड़ी में बैठा और वापस होटल लौटा।
जैसा फ़िल्मों में देखते हैं हम लोग।
तो उस वक्त परवीन बाबी मेरे साथ थी, तो मैंने उनको किस्सा सुनाया और बहुत हंसी।
जी।
लेकिन फिर भी ये किस्सा ख़त्म नहीं हुआ। एक कॉल आया, the chief of police of Madrid wants to meet you.
हम्म। Okay.
तो मैंने कहा ठीक है। पुलिस स्टेशन पहुंचे, चीफ ऑफ पुलिस था वहाँ। छत्तीस कंप्लेंट थी कि मैंने उनकी गाड़ी डैमेज की थी।
जिन पे आप जंप करके गए थे।
<laughs> छत्तीस कंप्लेंट थी और सब चाहते थे कि मैं उनको कॉम्पनसेट करूं। फॉर्चुनेटली ये जो डिपार्टमेंट स्टोर था, एल कोर्ट इंग्लेस, जो स्पेन का सबसे बड़ा डिपार्टमेंट स्टोर था, उन्होंने कहा नहीं, कसूर हमारा है, we will pay the damages, इनको जाने दीजिए।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो it had a happy ending.
The Beatles का आपने एक बहुत स्मार्ट तरीके से इंटरव्यू लिया जो अनफॉर्चुनेटली कभी पब्लिश ही नहीं हुआ। सात सौ रुपये लेके आ गए मुंबई।
जी।
मुंबई के शुरुआती दिन कैसे थे?
अब बीटल्स का जो किस्सा है वो बहुत इंटरेस्टिंग किस्सा, मेरी ऑटोबायोग्राफी का सबसे पहला चैप्टर है।
प्लीज़। जी।
टाइम हो तो मैं बाद में सुना दूंगा आपको।
प्लीज़ सर अभी बताइए।
हुआ क्या कि जब मैं कॉलेज में पढ़ रहा था, सेंट स्टीफेंस कॉलेज में, उस वक्त मार्क्स तो मिले थे मुझे, दाखिल तो हुआ मैं, लेकिन फीस भरने के पैसे नहीं थे।
हम्म। हम्म।
फैमिली की कुछ ऐसे हालात चल रहे थे, बहुत आइडियलिस्टिक लोग थे, फ्रीडम फाइटर थे वगैरह, और पैसे नहीं थे।
हम्म।
तो टू अर्न मनी मैंने ऑल इंडिया रेडियो के साथ काम शुरू किया। I was a reporter, साथ साथ मैं कमेंट्रीज वगैरह करता था। मैंने सुना कि बीटल्स दिल्ली में आ पहुंचे हैं और मैं बीटल्स का दुनिया में सबसे बड़ा फैन था, सब कुछ जानता था उनके बारे में। और मैं ये भी जान गया था कि अभी ये मनीला से आए हैं, जहां इनके साथ कुछ प्रॉब्लम हुआ था, क्योंकि वहाँ के डिक्टेटर जो थे फर्डिनेंड मार्कोस, उनके कॉन्सर्ट के बाद उन्होंने बीटल्स से कहा आप हमारे घर आइए और हमारे बच्चों के लिए गाइए। तो उन्होंने मना कर दिया।
मना कर दिया।
मना कर दिया तो नाराज़ हो गए, तो धक्के मार के उनको वहाँ से निकाल दिया गया था।
हाँ।
मैं ऑल इंडिया रेडियो बॉस के पास गया, मैंने कहा मुझे बीटल्स का इंटरव्यू करना है। अरे छोड़ो, पूरी दिल्ली की प्रेस उनके पीछे पड़ी है, तुम क्या इंटरव्यू लोगे उनका? मैं कहा टेप रिकॉर्डर दीजिए, बिल्ला दीजिए, आपका क्या जाता है। बड़ी मुश्किल से दे दिया।
हम्म।
तो मैं पहुंचा वहाँ, ओबरा इंटरकॉन्टिनेंटल में ठहरे हुए थे और लॉबी में सारे प्रेस रिपोर्टर्स घूम रहे थे, फोटोग्राफर्स घूम रहे थे। किसी ने कहा वो किचन से निकले हैं, तो सारे भागे। मैं जानता था बीटल्स पहुंचना नामुमकिन है, मैनेजर को ढूंढो।
मैनेजर।
तो दो घंटे बाद मैंने देखा कि ब्रायन एप्स्टाइन का मैनेजर लिफ्ट से बाहर आया और होटल से बाहर जाने की आ, कोशिश कर रहा था।
हम्म।
प्रेस लोग, कुछ लोग उससे बात कर रहे थे। खैर, मैंने उनको कहा, एक सफ़ेद झूठ कहा। मैंने कहा देखिए साहब, I am from All India Radio, the government network, and the government has decided that the Beatles interview will be broadcast at 10 o'clock tonight. What nonsense!
सीधे। हाँ।
The boys will not give any interview to anybody. I said, Sir, I'm a big Beatles fan. I don't want the Beatles to have a problem with the government.
Government.
I knew their his weak point. The problem with the government can cause a lot of problems. He said, well then, I will do the bloody interview. The boys will not. मैंने सोचा ब्रायन एप्स्टाइन का इंटरव्यू मिल रहा है, कोई <laughs> छोटी बात थोड़ी है। तो मैंने फ़ौरन मंजूर कर लिया।
हम्म।
जब मैं उनके कमरे में पहुंचा शाम के सात बजे, नॉक किया, दरवाज़ा खोला, पसीने से भीगे हुए थे, बाथरोब था। मैं कहा, Kabir Bedi sir, All India Radio, interview tonight ten o'clock. Oh God, I can't do this. मैं क्या मारे गए, वेट here. गए, थोड़े टाइडी अप होके आए, मेरा बाजू पकड़ा and walk me across the length of the Oberoi Intercontinental to the suite on the other side, जहाँ बीटल्स ठहरे हुए थे।
हम्म।
वहाँ दरवाज़ा खटखटाया, पॉल मैकार्टनी दर, दर, ने दरवाज़ा खोला। He said, boys, do me a favor, give this chap an interview. And I was in with the Beatles. <laughs> तो फिर क्या हुआ इस इंटरव्यू में, वो तो आपको पढ़ना पड़ेगा, बहुत लंबी बात है।
हम्म।
क्या मैंने उनसे पूछा, क्या उन्होंने कहा, ड्रग्स की बात की, म्यूज़िक की बात की, पॉपुलैरिटी फेम की बात की, कई बातें की।
जी। जी।
लेकिन नतीजा ये था कि इंटरव्यू ब्रॉडकास्ट तो हो गया।
हम्म।
एक हफ्ते बाद जब मैं ऑल इंडिया रेडियो गया और मैंने कहा मुझे एक कॉपी दे दीजिए इंटरव्यू की, इंटरव्यू ढूंढ नहीं पाए। कैसे गायब हो सकता है बीटल्स का इंटरव्यू? पूछताछ की गई और पता चला कि किसी ने मेरे इंटरव्यू के ऊपर किसी और का इंटरव्यू रिकॉर्ड कर दिया, क्योंकि क्योंकि उनके पास नए टेप्स के लिए पैसा नहीं था, बजट बहुत कम था।
रिकॉर्डिंग कर दिया।
ये मुझे इतना दुख हुआ, सदमा पहुंचा कि मैंने कहा मैं इन लोगों के साथ काम नहीं कर सकता हूँ। पहले भी कुछ घटनाएं हुई जिन्होंने मुझे निराश कर दिया था और मैंने फैसला कर दिया कि मैं बम्बई जाऊंगा। तो जेब में सात सौ रुपये और बम्बई की तरफ रवाना हुआ और उसके बाद मैंने अपना करियर शुरू किया।
हम्म।
पहले मैंने एडवर्टाइजिंग में काम शुरू किया था।
हम्म।
पाँच साल मैंने एडवर्टाइजिंग में काम किया। लिंटास जो बहुत बड़ी इंटरनेशनल एजेंसी और ओगलवी एंड मैथर, दो बड़ी एजेंसीज के साथ मैंने काम किया जहां मैंने उनके लिए फिल्में बनाई in house as the film maker, advertising films.
hmm.
फिर एलेक पदमसी ने, एलेक पदमसी जो मेरा लिंटास में बॉस था, थिएटर का भी गुरु था बॉम्बे में, उसने मुझे एक प्ले में कास्ट किया, गिरीश कर्नाड की तुगलक।
हम्म। हाँ।
It was Girish Karnad's first play हिस्टोरिकल प्ले। तो उसमें उन्होंने मुझे कास्ट किया और मैंने तुगलक का रोल अदा किया and it became the biggest hit in Bombay theatre history. I say this without any pride, it's fact. उसकी वजह से कई प्रोड्यूसर मेरे पास आने लगे और कहने लगे आप फिल्में करिए।
हम्म।
मेरी इंटेंशन थी कि मैं फिल्म मेकर बनूं, लेकिन जब फिल्म ऑफर्स आने लगे मैं सोचा इंडस्ट्री में घुस तो जाओ, बाद में बनेंगे फिल्म मेकर, देखा जाएगा।
करेक्ट।
तो करियर मैंने वहाँ से शुरू किया और मेरी पहली फिल्म जो रिलीज़ हुई हलचल, मेड बाय ओपी रल्हन, वो कुछ खास नहीं चली, लेकिन उसके बाद राज खोसला के साथ कच्चे धागे में विनोद खन्ना के साथ आ, मैंने बहुत अच्छा रोल किया और पिक्चर बहुत बड़ी हिट हो गई।
हलचल।
तो this gave me my standing in Bollywood.
हम्म।
उसके बाद ऑफर्स आने लगे, लेकिन कुछ ही देर बाद इटालियंस आ पहुंचे बॉम्बे और वहाँ से मेरी ज़िंदगी का जो नक्शा है पूरी तरह बदल गया, क्योंकि वो ढूंढ रहे थे टॉल एथलेटिक बियर्डेड एक्टर, लंबा चौड़ा एथलेटिक दाढ़ी वाला एक्टर, और सब ने मेरा नाम लिया।
हम्म। दाढ़ी वाला।
फिर भी उन्होंने मुझे ऐसे रोल नहीं दिया। Sandokan के, के, को परफॉर्म करने के लिए वो एशिया का सब, के सबसे अच्छे एक्टर को ढूंढना चाहते थे और वो एशिया के टूर में आ, आए हुए थे। Bombay was the first city.
हम्म।
तो डायरेक्टर ने कहा टूर पूरा कर लें, आप रोम आइए ऑडिशन के लिए। तो फिर रोम में पहुंचा, ऑडिशन किया अपने खर्चे पे।
वो भी अपने खर्चे पे, if I am not wrong.
अच्छा पड़ा,
कितना खर्चा था लगभग उसका?
इस वक्त याद नहीं, लेकिन काफ़ी था, क्योंकि हालांकि मैंने फिल्में की थी, इतना पैसा नहीं था, आ, फिर भी जाना तो था ही।
जी। हाँ। हम्म।
आ, तो मैं इटली में पहुंचा और full fledged audition, swimming, fencing, horse riding, dramatic scenes, love scenes, costume fittings, makeup trial, सब किया और मुझे रोल मिल गया।
हम्म। हम्म।
इस रोल ने मेरी ज़िंदगी का की दिशा ही बदल दी, क्योंकि इस रोल ने मुझे, Sandokan की सक्सेस ने मुझे केवल यूरोपियन स्टार बनने का मौका नहीं दिया, Hollywood जाने का मौका भी दिया, क्योंकि based on my European success मैं Hollywood जा पाया।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
और जिस तरह कई एक्टर Hollywood पहुंचते हैं जो पेट्रोल भरते हैं या बार टेंडिंग करते हैं, छोटे छोटे का, काम करते हैं, तो क्या, I didn't have to go through that.
छोटे छोटे रोल बहुत, हाँ।
By that time I had enough money to live with respect and try my career in Hollywood.
hmm.
और उसके बाद मेरी पहली पिक्चर Hollywood में थी अशांति विद माइकल केन, वो भी इंटरनेशनली बहुत अच्छी चली।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद आई James Bond film Octopussy, Roger Moore के साथ, जहाँ जिसने जहाँ मैंने जहाँ मैं विलन था, तो उसने भी आ, बहुत अच्छी स्टार्ट दी मुझे।
James Bond, Octopussy.
आ, उसके बाद मैं आई रियलाइज कि ये रास्ता इतना आसान नहीं है।
हम्म।
आप दो फिल्मों के साथ लकी हो गए हो, लेकिन उन दिनों में कोई इंडियंस के लिए रोल नहीं लिख रहा था।
हम्म।
ये तो इत्तेफाक था कि James Bond film में एक इंडियन का रोल था, मुझे रोल ही नहीं मिल रहा था, कोई लिख ही नहीं रहा था इंडियन रोल्स, तो आदमी क्या करे। तो मैंने अपने एजेंट को कहा देखो आप मुझे फॉरेन एक्टर समझिए, जो भी रोल्स फॉरेनर्स के हैं, नॉन अमेरिकन रोल्स, उस रोल में पिच करिए मुझे। तो मैंने जर्मन कैरेक्टर्स प्ले किए, साउथ अमेरिकन कैरेक्टर्स प्ले किए, अम, कई नेशनलिटीज़, अफगानी प्ले किए, कई नेशनलिटीज़ जो भी अमेरिकन को फॉरेन लगे।
ओके। हम्म।
अम, और इस तरह बात चलती रही। फिर मैंने काफ़ी अमेरिकन टेलीविज़न सीरीज़ की है, जिसमें से सबसे मशहूर एक तो जनरल हॉस्पिटल था, जो सबसे longest running television series in America is General Hospital, sixty से चला आ रहा है, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल किया।
Okay.
और फिर बोल्ड एंड ब्यूटीफुल में, जहाँ जो दुनिया का सेकंड मोस्ट वॉच्ड प्रोग्राम था on television, the most watched being Baywatch.
Hmm.
Baywatch was number one, Bold and Beautiful was number two.
Number 2।
एक बिलियन लोग उसे रोज देखते थे 140 मुल्कों में। तो <laughs> ये बहुत बड़ी बात है in terms of audience reach. और मेरी खुशकिस्मती ये थी कि मुझे वो प्रिंस उमार का रोल मिला, वो भी मोरक्कन कैरेक्टर था, मोरक्कन प्रिंस था।
एग्जैक्टली। हाँ।
और opposite me was the leading lady Hunter Tylo, जिसे टाइम मैगजीन, पीपल मैगजीन ने कहा one of the ten most beautiful women in America. तो I was very lucky there.
Hollywood का कास्टिंग प्रोसेस क्या है? यहाँ पे हमें पता है फ़िल्में कैसी मिलती हैं, क्या बात करो, किससे मिलो, Hollywood में कैसे होता है? वहाँ पे भी एजेंट्स वगैरह हैं, कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं?
एजेंट्स ज़रूरी हैं, <clears throat> एजेंट्स के बगैर कुछ नहीं होता।
हम्म। हम्म।
एजेंट्स हैं, then there is the process of auditions.
हम्म।
Agents आपको रिकमेंड करते हैं, फिल्म मेकर्स आपका ऑडिशन लेते हैं, और ऑडिशन सबको करना पड़ता है। और ऑडिशन में सबसे सबसे बड़े स्टार्स को छोड़कर, लेकिन ऑडिशन में जाओ तो आप देखो यार ये एक्टर कमाल का एक्टर है, मैं इसके इसकी टक्कर में ऑडिशन कर रहा हूँ, या कोई न्यू कमर बैठा हुआ है और पता चला रोल न्यू कमर को गया। So auditions are very difficult.
अभी एजेंट्स की बात हुई, मेरे को अ, याद है मेरी ही बातचीत जो अनुराग कश्यप से मैंने करी थी। अनुराग ने मेरे को बोला था कि अविनाश, पिछले कुछ वक्त में ना एजेंट्स चीज़ बिगाड़ने लगे हैं ज़्यादा। वो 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 डिमांड्स हमारे तक रखते हैं एक्टर या मेकर्स तक, जो एक्टर्स की तरफ से आई भी नहीं होती हैं। उन्होंने एक दो ऐसे किस्से भी बताए मेरे को जहाँ बेफिजूल की डिमांड्स हैं, इतनी वैनिटी वैन्स चाहिए, इतना एंटरॉज चाहिए, ये पैसा चाहिए, ये चीज़ें चाहिए। कभी आपके साथ कुछ ऐसा हुआ?
मेरा एक अटेंडेंट है और एक मेकअप मैन है।
हम्म।
मेरे चार्जेस बहुत ही रीजनेबल हैं, मेरे और कोई चार्जेस नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
और मैं समझता हूँ कि ये डिमांड्स जो एक्टर्स करते हैं प्रोड्यूसर्स पे, ये बहुत गलत हैं, क्योंकि ये बेबुनियाद डिमांड्स हैं।
हम्म।
ठीक है, प्रोड्यूसर को आपके मेकअप के लिए पे करना है, हेयर के लिए पे करना है, शायद एक अटेंडेंट के लिए पे करना है, जितनी बाकी डिमांड्स हैं बिल्कुल बेबुनियाद हैं।
हम्म।
This is an actor's responsibility. अगर आप किसी अपनी पब्लिसिटी करना चाह रहे हो, आप कैमरा, वीडियो कैमरा बुला रहे हो, सोशल मीडिया के स्पेशलिस्ट बुला रहे हो, वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, प्रोड्यूसर की कहाँ बनती है।
हम्म।
और इंटरनेशनली <clears throat> आपको आमतौर पे प्रोड्यूसर का ही मेकअप मैन इस्तेमाल करना पड़ेगा, unless you are a very important actor and you have a makeup man, और वो भी आपको सिर्फ आपके मेकअप मैन और attendant, makeup hair and attendant को देंगे और किसी को नहीं देंगे।
ओके।
तो ये यहाँ भी आना चाहिए। I, I, I think it is very unfair that the producers are subject to such enormous fees by uh, actors because of the huge entourage. And these entourages can be as big as they like, but the actor should pay for anybody who is not, any, should pay for everybody except hair, makeup and attendant.
क्योंकि इंटरनेशनली आपने काम किया है, अलग-अलग देशों के सिनेमा में रहे हो, पैन इंडिया किया है, साउथ में भी किया है, हिंदी भी कर रहे हो।
तेलुगु किया, मलयालम किया, कन्नड़ा किया।
करेक्ट। डिफरेंस आप बतौर एक्टर प्रोसेस में क्या डिफरेंस फील करते हैं? क्या लगता है कि हिंदी सिनेमा में खास तौर से क्या कुछ और जो बेहतर हो सकता है और क्या चीज़ें हैं जो यहाँ पे कंपैरेटिवली बाकी सिनेमा से बेहतर है?
<clears throat> आजकल जो भी अब वेस्ट में हो रहा है, अमेरिका में या यूरोप में, वो यहाँ भी हो रहा है।
हम्म।
हमारे लोग उतने ही प्रोफेशनल हैं, टेक्नोलॉजी भी हमारी उतनी है। हम किसी डिपार्टमेंट में पीछे नहीं, maybe the Pixar level animation तक नहीं पहुँचे हैं, लेकिन चाहे आप एक्शन बोलें या कोरियोग्राफी कहें या सेट्स या एक्टिंग, हम किसी से पीछे नहीं हैं।
हम्म।
We are as modern as any cinema. हमारा process of film making slightly more informal है, इन द सेंस के एक राइटर के पास एक script है, वो एक डायरेक्टर को इम्प्रेस करता है, डायरेक्टर प्रोड्यूसर के पास पहुंचता है या प्रोड्यूसर डायरेक्टर के पास पहुंचता है, ये script बहुत अच्छी है, देख लीजिए।
हम्म।
तीन चार लोगों में कंसल्टेशन होती है और बात आगे बढ़ती है। Hollywood में एक script कुछ पाँच छः लेवल्स ऑफ एग्जीक्यूटिव्स से पास होकर फिर एक्सेप्ट होती है। हर लेवल ऑफ एग्जीक्यूटिव की अपनी कमेंट्स हैं, अपनी सजेशंस हैं, अपने, और क्या है,
ओके।
जो पुराने फ़िल्म मेकर्स थे या प्रोड्यूसर्स थे, वो सब कुछ फ़िल्मों के लिए रिस्क करते थे। एग्जीक्यूटिव्स फ़िल्मों के लिए कुछ नहीं रिस्क करते, उन्हें फाइनेंशियली उन्हें सिर्फ़ ये फ़िक्र है कि हमारी नौकरी ना जाए या पिक्चर हिट हो तो हमारी प्रमोशन हो जाए।
हम्म।
This is the basic interest and fair enough.
hmm.
उनकी जो इंटेंशन है वो है कि we shouldn't make any mistakes. और जब फ़िल्में की बात हो तो फ़िल्मों की बात हो तो ये क्रिएटिव प्रोसेस है, ये कोई hard and fast scientific formula नहीं है कि आप ये चार चीज़ें डालें और पिक्चर हिट हो जाएगी, सुपर हिट हो जाएगी।
फॉर्मूला नहीं है, हाँ। सुपर हिट।
तो इतनी लेवल्स ऑफ अप्रूवल नहीं है यहाँ।
हम्म।
तीन चार लोग एक्सेप्ट कर लें तो पिक्चर बन जाती है। Hollywood में प्रोसेस बहुत ब्यूरोक्रेटिक है। डायरेक्टर को ये परमिशन नहीं कि वो कोई ख़ास डायलॉग बदल सके script पर, स्टेज पर, because it is it is written contracts are
ओह! यहाँ तो scenes ऐड कर दिए जाते हैं खड़े पर ही।
एक पिक्चर है, नाम मुझे याद नहीं, उसमें एक डायरेक्टर ने कहा मुझे ये लाइंस नहीं चाहिए। उसने कहा आपको करना ही, शूट करना ही होगा, क्योंकि हमारे कॉन्ट्रैक्ट में है कि writers has the final say on the script and the executive the final script, और उन्होंने ये अप्रूव किया है। तो उसने क्या किया कि ये सीन जहाँ कैरेक्टर्स बहुत बोल रहे हैं जो वो नहीं चाहता था, उसने एक्टर्स के हाथ में हैमबर्गर्स पकड़ा दिए और हैमबर्गर्स खाते खाते <laughs> सारे डायलॉग बुलवाए ताकि किसी को कोई बात समझ में ना आए।
हम्म।
So directors also have their way of changing things, लेकिन generally it is very difficult for a director to change a script on set.
हाँ।
हमारे यहाँ ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है।
हम्म।
अगर डायरेक्टर को लगे नहीं यार ये बात ठीक नहीं लग रही है, ऐसे शूट करें तो बेहतर होगा, इतनी फ्रीडम है। ह्यूमन इंस्टिंक्ट और इमोशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। फॉरेन फिल्म्स में प्री प्रोडक्शन दो साल की होती है और प्रोडक्शन दो महीने में होती है।
हम्म।
कभी कभी यहाँ प्रोसेस रिवर्स हो जाता है कि <laughs> दो महीने की प्री प्रोडक्शन और दो साल की प्रोडक्शन।
हाँ।
लेकिन हमारे लोग टू बी फेयर बहुत मॉडर्न हो गए हैं, बहुत कॉम्पिटेंटली और एफिशिएंटली फिल्म करते हैं, और मैं बधाई देता हूँ हमारी इंडस्ट्रीज़ को कि इतना कुछ अडेप्ट करके सीख गए हैं और बहुत अच्छी पिक्चरें बना रहे
हम्म। अच्छा, आपने एक चीज़ बोली जो नहीं बना रहे। कभी ऐसा हुआ है, क्योंकि अक्सर फिल्मों के शोज़ होते हैं, प्रेस शोज़ होते हैं, सेलेब शोज़ होते हैं, वहाँ जाते हैं। अब आप कोई फिल्म देख के आए जो आपको अच्छी नहीं लगी, अब लेकिन बाहर आए तो पेपराजीज वगैरह मौजूद हैं, कभी झूठ बोले कि अरे नहीं फिल्म बहुत अच्छी थी, बट कहीं ना कहीं आपको पता है कि यार अच्छी तो नहीं थी।
हैं। The word you use is interesting. It's a very interesting film.
हाँ।
<laughs> Interesting किस रीजन से वो मत बताइए।
हिंदी सिनेमा की अगर मैं बात करूं, जैसे अभी आपने जो बातें करी वो इंटरनेशनल सिनेमा और हमारा यानी इंडियन सिनेमा था।
<laughs>
इंडियन सिनेमा भी अब काफ़ी डाइवर्स हो गया है, साउथ काफ़ी हो रहा है, तो साउथ सिनेमा और bollywood में भी आपको कुछ अंतर लगता है वर्किंग प्रोसेस में ही?
बहुत डाइवर्स। मैंने कुछ आठ दस साउथ की फिल्म की हैं।
जी।
साउथ की फिल्म में एफिशिएंसी बहुत है, प्रोफेशनलिज्म बहुत है।
हम्म।
Everything is on time, everything is worked out, payment की कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर एक्टर्स। और ये नहीं कि यहाँ नॉर्थ में नहीं होता, bollywood नहीं होता है, लेकिन साउथ कुछ ज़्यादा एफिशिएंट है।
हम्म।
When you see Bahubali and you see Kantara and you see RRR and all this, risk लेने की एपेटाइट है उनमें। एक बड़ी विजन के पीछे सब कुछ कमिट करना, ये साउथ की स्पेशलिटी है और इसलिए उन्होंने बहुत सफलता पाई है। और जब फेल होता है तो बहुत <laughs> नुकसान भी होता है उनका, फिर भी एक एपेटाइट है कि हम पिक्चर ऐसी बनाएं जो जैसी जो दुनिया में कभी दिखी नहीं।
अग्री।
And I think they are bolder than Bollywood in some ways. लेकिन ये नहीं कि bollywood फिल्में कोई कम हैं। जब bollywood का बुरा सीज़न चल रहा था और साउथ की फिल्में आसमान तक, आसमान को छू रही थी, उस वक्त शाहरुख खान आए और तीन हिट पिक्चरें डिलीवर की और पूरा नक्शा ही पलट के बदल दिया। तो these things go on in the business. हल हो सकता है bollywood इतनी कमाल की फिल्में बनाए कि साउथ को भी पीछे छोड़ दे।
अग्री।
This is the business of human beings, of emotion, of story telling. तो जो भी सबसे इमेजिनेटिव स्टोरीज बनाता है, जो आपके दिल को छू जाएं, जो आपके रोंगटे खड़े कर दे, they will succeed.
एक तरफ वो फैन फॉलोइंग जहाँ कमीज फाड़ने की कोशिश हो रही है या फिर बोल रहे हैं I want to have your baby, वहीं दूसरी तरफ जब खून भरी मांग आती है तो लड़कियां डरने लगती हैं। क्या?
एक <laughs> एक पूरी जनरेशन थी औरतों की जो मुझसे डरी हुई थी, क्योंकि उन्होंने मुझे पह कई लोगों ने मुझे कहा हम आपसे बहुत डरते थे, बाद में देखा कि आप बहुत दूसरी पिक्चर करते हैं, आप एक्टर हैं, लेकिन उस वक्त हम आपसे बहुत डर गए थे।
हाँ। हम्म। ऐसा कोई वाकया, कोई किस्सा है? जी। हाँ।
क्या हुआ कि मैं उस वक्त Hollywood में काम कर रहा था। मैं टॉम सेलेक के साथ एक सीरीज मैग्नम पीआई में काम कर रहा था हवाई में, और शूटिंग ख़त्म होके मैं होटल आया, आ, कपड़े बदल रहा था कि ये फ़ोन कॉल आया।
हम्म।
उन दिनों में लैंडलाइन हुआ करती थी। <clears throat> उठाया, hello Kabir, Rakesh Roshan speaking here. मैं गुड्डू, मैं गुड्डू कहलाता हूँ, गुड्डू फैंटास्टिक, लेकिन आ, मुझे यहाँ हवाई में क्यों कॉल कर रहे हो?
जी, जी, जी।
मैं Kabir एक पिक्चर है <clears throat> जहाँ मैं तुम्हें एक हीरो लेना चाहता हूँ। मैं कहा ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन <clears throat> प्रॉब्लम क्या है, bollywood के सारे हीरो स्ट्राइक पे हैं या <laughs> मुझे क्यों बुला रहे हैं? <laughs> उसने कहा नहीं नहीं, <clears throat> क्या है Kabir, मेरी पिक्चर ऐसी है जहाँ हीरो विलन बन जाता है और कोई हीरो करने को तैयार नहीं है, और अगर मैं किसी विलन को डालूं उस रोल में तो फिर कोई सरप्राइज नहीं रहेगा, तुम ही हो जो कर सकते हो।
हम्म।
ठीक है गुड्डू, लेकिन मैं इस वक्त अमेरिकन सीरीज कर रहा हूँ और आप तो दो दो साल लगा देंगे। नहीं नहीं, दो महीने में कर लूँगा।
मैं कहा अच्छा ठीक है, हीरोइन कौन है? रेखा। मैंने कहा done done, <laughs> no question.
डन।
Rekha at that time was at her peak, she was at the queen of Bollywood. तो रेखा के साथ फिल्म ऑफर मिले, मैं इतना बेवकूफ़ नहीं थी <laughs> था कि मैं मना करूं। I accepted, we came here, picture shoot हुई और वो मेरी सबसे बड़ी हिट पिक्चरों में गिनी जाती है।
अग्री। बतौर एक्टर क्या ज़्यादा चैलेंजिंग लगता है, क्या मज़ा आता है? नेगेटिव रोल्स करना ईज़ी होता है?
नेगेटिव रोल्स एक सेंस में ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है।
हुँ।
क्यों? हीरो जो है, अच्छा आदमी जो है, एक स्तर पर प्रेडिक्टेबल है। आप जानते हैं अच्छा काम करेगा, अच्छी डिसीजन लेगा।
हाँ।
विलन क्या करेगा आप नहीं जानते, कुछ भी कर सकता है।
नहीं पता।
तो in that sense a villain is more interesting. And a villain, जैसे शेक्सपियर ने कहा, man may smile and smile and yet be a villain. You know, <laughs> ये नहीं कि विलन हमेशा गरज के बोले या बॉडी एटीट्यूड करके।
हाँ।
विलन्स भी कई तरीके के होते हैं। To find that measure, to find that medium, किस तरह से ये रोल अदा करूं, that is the interesting thing about villains. तो विलन्स भी बहुत ही दिलचस्प हो सकते हैं।
मैंने ऐसे भी कुछ लोगों से बात करी है जिनके विलेन कैरेक्टर्स आइकॉनिक रहे हैं हिंदी सिनेमा में। तो वो बताते हैं कि बहुत बार उनका असर उनकी रियल लाइफ पे भी पड़ा। लोग उनको शायद वो ही समझने लगे, उस तरह से ट्रीट करने लगे, फैंस डरने लगे जो आपने बोला। आपके साथ कभी कुछ ऐसा हुआ कि क्योंकि आपके कैरेक्टर्स नेगेटिव शेड्स के हो रहे थे, तो उसका असर रियल लाइफ में भी पड़ने लगा?
थोड़ा बहुत असर खून भरी मांग के बाद पड़ा, क्योंकि women were afraid, oh this is the man who pushed Rekha into crocodiles, इन्होंने मगरमच्छ की तरफ रेखा को धकेल दिया था।
हुँ। हुँ।
लेकिन जनरली नहीं। लेकिन एक मैंने एक प्ले किया था एक बार जिसका नाम था गिधाड़े, विजय तेंदुलकर की गिधाड़े।
हुँ। हुँ।
उसमें मेरा character, he was a drunken man, he was an angry man, he was a bad man. और इस प्ले के रिहर्सल करते करते उस वक्त मेरी शादी प्रतिमा के साथ थी, जो पूजा की माँ है।
जी।
प्रतिमा कहती तुम बदल गए हो, तुम्हारा नेचर ही बदल गया है, जिस तरह से तुम तुम मुझसे बोलते हो ये तुम नहीं हो, कोई और बोल रहा है। तो उस रोल का असर मुझ पर पड़ा, लेकिन एट वेरी पर्सनल लेवल।
आपकी फ़िल्मोग्राफी में एक फ़िल्म रही है Kurbaan. If I am not wrong, please correct me if I am wrong.
ji
कहा जाता है या मैंने सुना है कि उसकी स्क्रिप्ट बहुत बदल गई थी बाद में क्योंकि salman khan <laughs> का ऑरा बदला तो स्क्रिप्ट बदल गई।
नहीं, क्या हुआ था, <clears throat> एक कुर्बान के प्रोड्यूसर मेरे पास आए, क्या हमारे हमारे पास एक स्टोरी है सर, फैंटास्टिक, दो जायंट्स आप हैं और सुनील दत्त है और आपकी टक्कर है ये।
हुँ। हुँ। सुनील दत्त।
कमाल की फिल्म, फैंटास्टिक। हमें एक लड़का लड़की चाहिए गाने वाने के लिए, रोमांटिक स्टोरी है बच्चों की। तो मैंने कहा देखो सलीम साहब का लड़का सलमान, उसने पिक्चरें शुरू की हैं अभी, वो मुझे बहुत अच्छा एक्टर लग रहा है, आप उसके पास जाइए।
हम्म।
तो सलमान के पास गए और उसकी उसको साइन कर दिया, आयशा जुल्का को हीरोइन ले लिया और पिक्चर शुरू हो गई।
हम्म।
पिक्चर बनते बनते <clears throat> कुछ टाइम लगा। इस दौरान सलमान की चार पिक्चरें सुपरहिट हो गई और हमारी फिल्मों में गाने ऐड किए गए, सलमान का रोल बढ़ाया गया और दत्त साहब बनवाए, बैकग्राउंड म्यूजिक बन गए। <laughs> सो ये होता है। मेन स्टोरी जो थी दत्त साहब की थी और मेरी थी, और वो स्टोरी पे जो फुटेज दे, देने का सोच रहे थे वो ज़रा कम हो गई और गाने ज़रा बढ़ गए और सलमान और आयशा के लव सॉन्ग्स डोमिनेट करने लगे।
हम्म।
लेकिन ये सलमान का कसूर नहीं है, ये प्रोड्यूसरों ने किया।
हम्म।
सलमान इस इंडस्ट्री में सबसे जेनरस एक्टर है, सबसे बड़े दिल का एक्टर है, जितने लोगों को उसने हेल्प किया है वो को कोई नहीं जानता।
अग्री।
बहुत कमाल का आदमी है and I have the greatest love and respect for Salman. He is not only a good actor, a great star, but a wonderful man, wonderful
बहुत लोगों से बात करती है, इससे सभी लोग करीब करीब यही बोलते हैं। नवाजुद्दीन तो बोल रहे थे कि वो तो अपनी लाइंस मेरे को दे देते थे बजरंगी भाईजान का जब बात हो रहा था।
man, very generous actor, great man, great
cinema जो हमारा सिनेमा है, Bollywood है, वो कितना बदला है तब जब काम करते थे और अब जो काम कर रहे हो, चीज़ें कितनी बदल गई हैं।
man. एक वक्त था जब पिक्चरें सिर्फ थिएटर्स में दिखती थी, फिर टेलीविज़न आ गया, फिर वीडियो आ गया, फिर इंटरनेट आ गया, फिर इंटरनेट के कई ज़रिए आ गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
So the means of distribution have changed completely. Distribution का ज़रिया ही बदल गया है और एवेन्यूज बदल बढ़ गए हैं। लेकिन साथ साथ फिल्म मेकिंग टेक्नोलॉजी भी भी बदल गई है। उन दिनों में फिल्म पे बनाया करते थे, आजकल सब कुछ डिजिटल है। एक चीज़ कहना भूल गया जो bollywood में है जो कहीं और नहीं।
जी।
हमारी कमर्शियल फिल्मों में ये जो सॉन्ग एंड डांस जो हम करते हैं, nobody in the world does it better.
हम्म हम्म।
हमारे सॉन्ग एंड डांस रूटीन दुनिया के सबसे बढ़िया हैं और हमसे बेहतर कोई नहीं कर पाता।
हम्म।
हमारे बेस्ट कोरियोग्राफर्स हैं, बेस्ट लिरिसिस्ट्स हैं, बेस्ट डांसर्स हैं, um, और एक ट्रेडिशन जो परंपरा समझो जो bollywood की है वो आजकल दुनिया में रिस्पेक्टेड है।
हम्म।
पहले वो कहते थे अरे Bollywood songs जो सॉन्ग एंड डांसिंग, अब वो एक्सेप्ट करते हैं कि ये सिनेमा है जिसमें ये भी ट्रेडिशन है जो एक कमाल का ट्रेडिशन है, और वो रिस्पेक्ट के साथ बात करते हैं। कोई नहीं पूछता कि ओपेरा में लोग क्यों गाते हैं इस तरह, कोई नहीं पूछता काबुकी प्ले में लोग इस तरह क्यों बिहेव करते हैं।
Fair enough.
ये अलग अलग ट्रेडिशंस हैं अलग अलग परंपराएं हैं।
हम्म।
और अब जो bollywood करता है वो लोग न सिर्फ रिस्पेक्ट करते हैं पर उसकी नकल भी करने की कोशिश करते हैं। Bollywood is a very respected film industry in the world today. और वो ये भी जानते हैं कि इंडियन फिल्म इंडस्ट्री जो है दुनिया की सबसे ज़्यादा फिल्में बनाती है। Nobody comes close to us.
आपने नंबर ऑफ फिल्म्स की बात करी। कोविड टाइम्स के बाद जब सिनेमा रिवाइव हो रहा था, थिएटर्स बनते, थिएटर्स धीरे धीरे खुलना शुरू हुए, तो ऑडियंस को थिएटर्स में लाने के लिए पुरानी फिल्में वापस लगनी शुरू हुई कि नॉस्टैल्जिया फैक्टर रहे, लोग आना शुरू हों। अभी भी लेकिन वो चीज़ चल रही है। हाल फिलहाल में भी बहुत सारी पुरानी फिल्में हैं जो रिलीज़ हुई हैं, कुछ की अनाउंसमेंट होगी कि ये भी वापस आएगी। एक तरफ तो लोग काफ़ी खुश हैं कि उन फिल्मों को बड़े पर्दे पर देखने का मौका मिल रहा है, दूसरी तरफ कुछ मेकर्स, कुछ एक्टर्स इस चीज़ से परेशान भी हैं कि हमारी फिल्मों को लोग देखने के बजाय पुरानी फिल्में देख रहे हैं।
जी।
तो ये जो री रिलीज ट्रेंड है, ये सही है, गलत है या है?
नहीं, ट्रेंड सही है, क्योंकि मुझे हमेशा ये बात बहुत गलत लगी है कि पिक्चर एक बार रिलीज़ होती है, एक वीकेंड या एक महीने के लिए दिखती है, फिर लोग उसे भूल जाते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
अब ओटीटी आया है, टेलीविज़न पे दिखती हैं, तो पिक्चरें फिर से दिखाई जा रही हैं, विच इज़ गुड.
हम्म।
लेकिन वो मज़ा जो आपको थिएटर में मिलता है वो आपको कहीं और नहीं मिलेगा। To see something together, laugh together, cry together, एक बहुत बड़ी बात है। It's a community experience, social experience. और ये जो पुरानी फिल्में हैं जिन्होंने जो हिट भी हुई हैं, जिन्होंने लोगों के लोगों का दिल छुआ है, जिन्होंने अपने बॉक्स अपने टाइम में बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड तोड़े हैं, उनको फिर से दर्शाना बहुत अच्छा है। लोगों को ये अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, याद दिलाना चाहिए कि पहले ज़माने में भी पिक्चरें बहुत अच्छी बनती थी। लेकिन एक और बात कहना चाहता हूँ, कई लोग मुझसे कहते हैं पुराने ज़माने में कमाल की फिल्में बना करती थी, आजकल देखो क्या बन रहा है। ये गलत है।
हम्म।
हम सिर्फ पुरानी पुराने ज़माने की हिट पिक्चरें याद करते हैं, हम आजकल की फ्लॉप फिल्में जानते हैं। तो we know, और ये हमेशा हुआ है कि there are more flop film than hit films. तो हमें लगता है कि इतनी अच्छी पिक्चरें नहीं बन रही, लेकिन मैं कहता हूँ कि आज की पिक्चरें पुरानी पिक्चरों से कोई कम नहीं।
अगर आपकी कुछ फिल्में अगर आपको लगे कि ठीक है इनको री रिलीज करना चाहिए तो कौन सी होनी चाहिए?
I think Kachche Dhaage should be released.
हम्म।
I think Khoon Bhari Maang should be re-released.
हम्म।
और एक पिक्चर मैंने की थी ताजमहल, जहाँ जहाँ मैंने शाहजहाँ का रोल अदा किया था, उसकी रिलीज़ बहुत बुरी हुई थी, लेकिन पिक्चर बहुत अच्छी बनी है। मैं चाहता हूँ वो भी री रिलीज़ हो।
कुछ वक्त पहले हम ही लोगों ने अलाया के साथ एक इंटरव्यू किया था।
किसके साथ?
अलाया।
अलाया।
अलाया ने बहुत प्राउडली ये चीज़ बोली कि अविनाश, जैसे रिलेशंस हम लोगों ने देखे हैं, मैंने फैमिली में देखा है, उस वजह से मेरे को रिलेशन समझने का मौका मिला है।
हम्म।
आपकी फैमिली, अगर मैं आप ही की बात करूं, चार शादियां हुई हैं, कभी ज़िंदगी के अगर पन्ने पलटते हो तो लगता है कि शायद चीज़ें कुछ बदल सकती थी या जो हुआ परफेक्ट था?
देखिए, रिग्रेट्स तो सबकी रिग्रेट्स होती हैं, हम सब में रिग्रेट्स होती हैं कि यार मैंने ये किया होता, वो किया होता, तो शायद कुछ और चीज़ और नतीजा होता। <clears throat> लेकिन <clears throat> हकीकत यह है कि हमने उस वक्त वही किया जो हमें सही लगा। क्या हुआ, कैसे हुआ, किसके साथ हुआ, इज़ नॉट इम्पोर्टेंट.
अग्री।
इम्पोर्टेंट बात यह है कि जितने भी मेरे रिश्ते हुए हैं उन सब के साथ मेरा आज तक बहुत अच्छा रिलेशनशिप है और हमेशा रहा है रिलेशनशिप ऑफ म्यूचुअल रिस्पेक्ट।
बॉन्ड है।
क्यों नहीं? क्योंकि मैंने अपनी जिम्मेदारियों को अदा किया, रिस्पेक्ट हमेशा दिया औरतों को, और हालांकि कुछ सफ़र ऐसे हैं जो अपनी मुकाम तक नहीं पहुंच सकते हैं, लेकिन अगर जब आप <clears throat> सेपरेट हो जाएं, एक तरीके से किया जाए जहां सबकी इज्जत रहे, सबका मान रहे और एक अच्छा रिलेशनशिप आगे बढ़ सके, वो मेरी इच्छा थी और वही हुआ।
जब आपके साथ ये फेजेस हो रहे थे, आसपास के लोगों का सपोर्ट, आसपास के लोग कितने अगेंस्ट थे, फेवर में थे, वो सब चीज़ें आप मेंटली कैसे मैनेज कर रहे थे?
इस वक्त याद करना मुश्किल है क्योंकि <clears throat> ज़िंदगी के हर मोड़ पर आम, कई डिलेमास होते हैं, दुविधाएं होती हैं, लोग आपको एडवाइस देते हैं, लेकिन लोग कुछ पॉजिटिव लोग होते हैं, कुछ नेगेटिव लोग होते हैं।
हम्म।
नेगेटिव लोग आपको हमेशा नेगेटिव सोच में डुबाएंगे, कहेंगे ये हो सकता है, वो हो सकता है, भाई सोचो क्या। पॉजिटिव लोग कहते हैं कि do the best you can, figure the best thing. तो मेरी खुश खुशकिस्मती ये थी कि मेरे इर्द गिर्द ज़्यादा पॉजिटिव लोग थे, तो जितने लोगों ने मुझे पॉजिटिव एडवाइस दी, मैंने उनकी एडवाइस ली और आ, कोशिश की कि जो भी हो रहा है it should be done in the best way possible. Some things are unavoidable. अब जैसे एक इंस्टेंस देता हूँ, Nikki was Nikki was my third wife.
जी।
America के बाद जब हम लंदन आए, उसकी भी बहुत वजह थी, सब लिखा है मेरी किताब में। वो चाहती थी कि हम इंग्लैंड में रहें क्योंकि वो इंग्लिश दिखती है, हालांकि her father was Indian, English दिखती है, and she knew that her career would benefit from staying in England.
hmm.
I wanted to come back to India.
India.
तीन साल तक हमने कोशिश की, मैं Mumbai में, वो लंदन में, आना जाना। बेनिफिशरी सोलो एयरलाइंस थे और टेलीफोन कंपनीज।
सिर्फ वही <laughs> एयरलाइंस और टेलीफोन कंपनी ने कमाया, हमने कुछ नहीं पाया। इन दी एंड हमने देखा कि उसकी ज़िंदगी एक तरफ जा रही है, मेरी ज़िंदगी दूसरी तरफ जा रही है, और as sensible human beings, adults, हमने फैसला किया कि better we take our own path. तो इस तरह things can happen with mutual respect also.
हम्म।
ये नहीं कि हमेशा होता है, कभी कभी बहुत बहुत टेंशन में, बहुत इमोशनल प्रॉब्लम में रिलेशनशिप ख़त्म होती हैं और उसका भी, उसकी भी वजह होती है। Sometimes absolutely right, you can't say everything must be happy ending. लेकिन <clears throat> मेन थिंग ये है कि सेपरेशन के बाद दर्द तो होता है। There is no such thing as a painless parting. दर्द तो हमेशा होता है जब बिछड़ना होता है, लेकिन जब वो दर्द थोड़ा कम हो और वक्त थोड़ा गुजर जाए, उसके बाद कैसी रिलेशनशिप आप कंटिन्यू करते हैं, सब कुछ उस पर डिपेंड करता है।
पूजा का एक इंटरव्यू देख रहा था जहाँ जब वो पढ़ाई कर रही थी, उन्हें इंडिया आना था, लेकिन आपने मना कर दिया था कि मत आओ, वो फिल्म के लिए आना चाह रही थी।
जी।
वो, वो बताएंगे कुछ, क्यों आप मना कर रहे थे? विष कन्या से उनका जो फर्स्ट फिल्म थी वो।
अब जब प्रतिमा मैं सेपरेट हुए और मैं अमेरिका चला गया, तो अरेंजमेंट यह था कि बच्चे हर वेकेशन में, समर एंड विंटर, मेरे साथ अमेरिका में रहेंगे और पढ़ाई हिंदुस्तान में करेंगे।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन last two years of high school जो था, उसमें उन दो सालों में पूजा और सिद्धार्थ उसका भाई दोनों आए और मेरे साथ रहने लगे and going to school for those two years. High school के सेकेंड ईयर में पूजा ने कहा मैंने एक पिक्चर करनी है। एक दोस्त था मेरा जगमोहन मुंद्रा, उसने एक पिक्चर बनानी थी विष कन्या, और उसने सोचा पूजा के साथ बनाए।
हम्म।
She said, I want to do this film. I said, Pooja don't, Jagmohan मेरा दोस्त है, लेकिन अगर तुम पिक्चरों में दाखिल होना चाहती हो तो पूरी ट्रेनिंग के साथ दाखिल हो। Go learn dancing, learn action, learn Hindi, learn dialogues, learn diction, learn acting, prepare yourself. जिस तरह अलाया ने किया। अलाया ने तीन साल की प्रिपरेशन की before she did her first film.
अग्री।
इतनी डेडिकेटेड है वो। पूजा नहीं मानी कि नहीं मैं, मैं तो करूँगी। मैं look, I said you are almost an adult, मैं I don't want to force you, if you are absolutely sure you want to do it, लेकिन मेरी राय है कि मत करो, कोई गारंटी नहीं कि ये पिक्चर बनेगी, बनेगी तो सफल होगी और सफल होगी कि तुम्हें बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी पिक्चर नहीं बनने वाली। तो मैं चाहता था कि अगर पिक्चर, पिक्चर करना चाहती है तो पूरी ट्रेनिंग के साथ कोई अच्छी पिक्चर करे जिसमें कुछ बात हो कि Pooja Bedi is doing great film, and she did, she did जो जीता वही सिकंदर एटसेट्रा।
जो जीता सिकंदर।
बट उस वक्त मेरी एडवाइस थी कि मत करो। और, अ, लेकिन क्योंकि वो इंसिस्ट कर रही थी, मैंने मना, मैंने कहा ठीक है, ज़िंदगी आपकी है, डिसीजन आपका है, करो जो करना है।
उसी इंटरव्यू में जब personal life पे बात उनकी हुई तो उन्होंने बोला कि उनका जो डिवोर्स हुआ वो प्रोसेस करने की पावर भी उन्हें आप ही से मिली। वही जो भी हम लोग बात कर रहे थे, रिश्तों को उतनी बेहतरी से सुलझाया गया कि वो उलझे ना और चीज़ें प्रोसेस हो जाएं। कभी बात होती है इन सब चीज़ों के बारे में जब बैठते हो, जब मिलते हो?
पास्ट की बातें कम करता हूँ, ये मैंने देवानंद से सीखा, क्योंकि he always thought ahead, uh, he never thought back, he never had any regrets.
हम्म। अच्छा।
ये नहीं सोचा कि ये पिक्चर नहीं चली, ये प्रॉब्लम हुआ। क्या था <clears throat> मेरी करियर की शुरुआत में, um, Devanand offered me a role in a film called Ishq Ishq Ishq.
हम्म।
Role कुछ खास नहीं था, लेकिन मैंने कहा ये देवानंद साहब के साथ काम करने का मौका है और ये नहीं छोड़ना चाहिए।
मौका है।
तो मैं देव साहब की पिक्चर की, पिक्चर नहीं चली, लेकिन देव साहब को देखकर मुझे बहुत इंस्पिरेशन मिली।
हम्म।
किस डिसिप्लिन के साथ हर सुबह छः बजे उठते थे, सबसे पहले, सबसे पहले सेट पे पहुंचते थे, दिन भर काम करते थे और डिनर के बाद चाहे जहीं चाहे कहीं भी हों, एक घंटे का वॉक करते थे।
ओके।
और उन दिनों में, उन दिनों में वो ज़ीनत अमान के साथ हुआ करते थे।
जी।
तो after dinner we would see Dev साहब and Zeenat Aman doing one hour walk and his positivism. उनके गुजरने से पहले मैंने सोचा यार देव साहब के साथ मैंने काम किया है, लोग लेजेंड वेजेंड कहते हैं, लेकिन हम मिलते नहीं हैं, यहाँ जाके मिल तो लो। तो I went to meet him.
हम्म।
उन दिनों में उनकी कुछ पिक्चरें खास नहीं चल रही थी, लेकिन देव साहब देव साहब थे, ऑफिस में बैठे थे, नई पिक्चरों की बात सोच रहे थे।
हम्म।
तो मैंने कहा देव साहब आप पिक्चरें क्यों बनाते रहते हैं इस तरह? कहते Kabir इज माई लाइफ, क्या नहीं है पिक्चर में, म्यूजिक है, कला है, डांसिंग है, एक्टिंग है, आर्किटेक्चर है, फोटोग्राफी है, क्या नहीं है सिनेमा में? और ये मेरी जिंदगी में कैसे रोक सकता हूं? मैं जीना चाहता हूं और मेरे लिए जीना सिनेमा है।
हम्म।
इस ऑप्टिमिज्म के साथ आगे बढ़ते थे। तो देव साहब से भी मैंने बहुत कुछ सीखा है। बहुत कमाल के आदमी था, बहुत पॉजिटिव आदमी थे। उनसे पॉजिटिव आदमी मैंने जिंदगी में आज तक नहीं मिल-, देखा। हर चीज़ में वो पॉजिटिव बात करते थे।
हम्म।
मैंने उनको कभी नहीं किसी शिकायत करते देखा या किसी की, की बुराई करते देखा या कोई गम महसूस करते देखा, कभी नहीं। हमेशा पॉजिटिव बात है देवानंद।
आपके, अ, क्योंकि देव साहब की बात हुई है, दोस्तों की बात हुई है, अच्छे लोगों की बात हुई है, आपके दोस्त रहे थे संजय गांधी। आपने एक बहुत अच्छा किस्सा भी बताया था एक बातचीत में। आपको लगता है कि सिनेमा और पॉलिटिक्स जुड़े हैं? सिनेमा का असर पॉलिटिक्स पे पड़ता है या पॉलिटिक्स का असर सिनेमा पे पड़ता है?
साउथ में <clears throat> सिनेमा और पॉलिटिक्स ज़्यादा जुड़े हैं, क्योंकि कई एक्टर पॉलिटिक्स में दाखिल हुए, चीफ मिनिस्टर बने
हम्म, हम्म,
और बहुत बहुत बड़ी चीज़ें की। लेकिन साउथ में सिनेमा और पॉलिटिक्स का ज़्यादा लिंक है, नॉर्थ में कम है।
हम्म,
नॉर्थ में इतने लोग नहीं हैं जिन्होंने सिनेमा और पॉलिटिक्स को कंबाइन किया हो। कुछ एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन ज़्यादातर फिल्मों के लोग पॉलिटिक्स से दूर रहते हैं। राज कपूर साहब ने मुझे कहा था, Kabir चाहे हम जितने भी बड़े फिल्म मेकर हों, सरकार के सामने हमारे घुटने टेके रहते हैं, क्योंकि अगर सेंसरशिप ऐसी चीज़ है कि आपकी फिल्म को ख़राब कर सकें और फिल्म मेकर चाहता है कि मेरी फिल्म ख़राब ना हो, तो उसे उसे वो फिल्में बनानी पड़ती हैं जो सरकार के बुरी नज़रों में ना आए।
हम्म, हम्म,
बट दैट डजेंट मीन, ये मतलब नहीं कि पिक्चर फिल्म मेकर्स ऐसी पिक्चर नहीं बनाएं जो सरकार को अच्छी ना लगे। ये हर एक का हक है और उनको करना चाहिए, क्योंकि डेमोक्रेसी में people have a right to speak. लेकिन the link between cinema and politics in Bollywood इतना बड़ा नहीं है। हालांकि एक पिक्चर की थी मैंने चिराग पासवान के साथ, जिसमें कंगना रनौत भी थी, और आजकल चिराग यूनियन मिनिस्टर बन गए हैं।
अच्छा,
तो कंगना भी पॉलिटिक्स में है, वो भी मंडी से बीजेपी टिकट पर जीत के आई हैं।
कंगना भी पॉलिटिक्स में ही है। कंगना
तो एग्जाम्पल्स हैं। विनोद खन्ना मेरा दोस्त, वो भी गुरदासपुर का एमपी था, और मेरा जो अपना एंसेस्ट्रल टाउन है डेरा बाबा नानक, वो गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, तो he was my MP also.
हम्म,
और विनोद तो बहुत ही अच्छा दोस्त था मेरा। जब उन्होंने दुनिया छोड़ के ओशो के साथ जाने का फैसला किया, तो विनोद जब भी आश्रम में एटमॉस्फेयर को चेंज करना चाहता था या वहाँ बोर होता था या कुछ होता, वो आके मेरे साथ मेरे पास आता था लॉस एंजलिस में।
आपके पास आ जाते थे
बहुत पुराना रिश्ता रहा है मेरा विनोद खन्ना के साथ, और वो भी एक कमाल का इंसान था, बहुत बड़े दिल का इंसान था। और मुझे बहुत दुख हुआ जब मैं उसके फ्यूनरल पे गया, क्योंकि तीन दिन पहले मैंने उससे मिलने का प्रोग्राम बनाया था, लेकिन किसी वजह से वो पूरा हो नहीं सका। आम, लेकिन आज भी विनोद खन्ना मेरे दिल में है और रहेगा।
हमेशा। हम सब जितने आपके तो दोस्त हैं, हम लोग बतौर जो सिनेमा लवर्स या दर्शक रहे हैं, हमेशा ही उन्हें मिस करते हैं, करते रहेंगे। अक्सर एक्टर्स क्या करते हैं, जब वो कोई ना कोई कैरेक्टर पोर्ट्रे कर रहे होते हैं, बीच में शूटिंग के जब गैप होता है तो वो अपना लुक बहुत बार उतार देते हैं, चेंज कर देते हैं।
बट जब गांधी का शूट चल रहा था, क्योंकि वो चीज़ मुझे पता है, तो बीच में जब टाइम होता था तो चाहे वो पगड़ी हो, इनफैक्ट चश्मा तक लंबे लंबे गैप तक वो नहीं उतारते थे, आप नहीं उतारते थे, और एक ही लाइन आती थी कि बेटा कंटिन्यूटी बिगड़ जाएगी।
<laughs> राइट।
ये जो डेडिकेशन है इतने लंबे वक्त के बाद भी, ये जो जुनून है, कैसे बरकरार है?
क्योंकि जब आप किसी दूसरे कैरेक्टर को पोर्ट्रे करने का की जिम्मेदारी लेते हैं, एक एक फ़र्ज़ बनता है कि आप वही करें जो आपको उस कैरेक्टर में पूरी तरह अब्जॉर्ब करें, पूरी तरह अब, अम, कि आप उस कैरेक्टर में गुम जाएं।
हम्म।
और अगर आप शॉट के बीच में स्पेक्टिकल रख देते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, कॉल्स ले लेते हैं, तो क्या होता है कि <clears throat> फिर आप प्ले एक्टिंग कर रहे हैं, शॉट के टाइम में फिर आप दादा भाई नौरोजी बनते हैं। ऐसे कैरेक्टर करने के लिए एक कंटिन्यूटी की ज़रूरत होती है। ये नहीं कि हर फिल्म में मैं ये करता हूँ, किरदार पे डिपेंड करता है, सिचुएशन पे डिपेंड करता है, लेकिन in this case to be Dadabhai Naoroji I had to be Dadabhai Naoroji, not pretend to be Dadabhai Naoroji.
Fit trend और portray. Thank you so much sir हमारे साथ जुड़ने के लिए और बातचीत के लिए।
Thank you Avinash, आपने मुझे बहुत अच्छा मौका दिया मुझे और बहुत अच्छे प्रश्न पूछे जिससे मैंने, जिससे मुझे मौका मिला कई बातों को, को, को जाहिर करने का और आपके साथ शेयर करने का। So thank you for giving me that opportunity.
Thank you so much sir, thank you.
Thank you Avinash. Hi, I am Kabir Bedi and you are watching me on Bollywood Bubble.